नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज के इस खास वीडियो में आप सबका स्वागत है। मैं हूं दिवाकर झा। दोस्तों आज जो मैं बात करने जा रहा हूं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, खास करके उन लोगों के लिए जो SSC, Railway और बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं, जो भी जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। अभी आप लोगों के दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं cet को लेके, जो cet एनआरए जो अनाउंसमेंट गवर्नमेंट ने किया है उसके बारे में। तो जो मेरा तजुर्बा है अभी तक जो मैं देख रहा हूँ, गवर्नमेंट का जो गाइडलाइन है और उसके पीछे जो काम हो रही है, कवायद चल रही है, उसके तहत मेरा मानना है कि cet का एग्जाम अब नहीं होने वाला है दो हज़ार बाईस में। क्यों ऐसा बोल रहा हूं मैं? आज तेईस तारीख है, तेईस तारीख आज नोटिफिकेशन आने वाला है SSC का, आप लोगों को पता है। और जो टेंटेटिव कैलेंडर जारी किया गया है उसमें आप देखिए कि SSC का दो हज़ार बाईस का पूरा एग्जाम शेड्यूल क्लियर हो गया है। इवन दो हज़ार तेईस का भी एग्जाम जो है SSC ने बता दिया है। इससे पहले हम लोगों ने देखा है कि Railway के जो सी और डी वाला एग्जाम है उसने भी अनाउंसमेंट कर दिया है। और Railway का एग्जाम जो है तकरीबन चार से पाँच महीने चलने वाला है। तो जो एग्जाम मान लीजिए मार्च में स्टार्ट होगा तो वहां से पाँच महीना जोड़ लीजिए तो अगस्त तक तो Railway का एग्जाम चलने वाला है, अगस्त सितंबर तक। SSC जो है दो हज़ार तेईस तक के लिए फिक्स हो चुका है, ठीक है। तो ये दो कारण है जिसके कारण मैं ये बताना चाहता हूं कि दो हज़ार बाईस में आपका cet के तहत एग्जाम नहीं होने जा रहा है। इसलिए आप लोग जहां पर भी कोचिंग कर रहे हैं cet के नाम पे जो आपसे कोर्स खरीदने खरीदने के लिए बोला जा रहा है, क्लासेस करने के लिए बोला जा रहा है, तो प्लीज़ आप उसको अवॉइड कीजिए और जैसा एग्जाम पैटर्न चल रहा है SSC का उसी हिसाब से आप तैयारी कीजिए। Railway का भी सेम पैटर्न रहेगा और आने वाले समय में bank का भी एग्जाम जो है वो उसी पैटर्न पे होगा जिस पैटर्न पे हो रहा है। तो इसलिए इस वीडियो का सिर्फ एक ही मकसद था कि आप लोग cet के नाम पर जो है इधर उधर ना भटकें, SSC का जिस पैटर्न पे एग्जाम हो रहा है उस पैटर्न को ही फॉलो कीजिए और Railway का भी तैयारी उसी हिसाब से कीजिए जिस हिसाब से एनटीपीसी या RRB एग्जाम ले रही है, ठीक है। ये दो इन्फॉर्मेशन था, इसके लिए मैं आप लोगों से रूबरू होना चाह रहा था। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में। और आपके कोई कुछ भी डाउट्स हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, जिसका जवाब मैं देने की कोशिश करूंगा। Thank you very much दोस्तों।